तो आज के इस वीडियो में हम बताएंगे जो आपका आपने तांबे के मिलन बर्तन को नींबू या इमली के रस से साफ करते अवश्य देखा होगा। मतलब आपने गंज देखा होगा कि जो नींबू है उससे जो आपका बर्तन जल जाता है उससे आप साफ कर लेते हो, या इमली की जो चोंच रहती है जिसे चोहा बोलते हैं उससे आप साफ कर लेते हो। तो आपने देखा होगा इमली के रस साफ कर लेते हुए आवश्यक देखा होगा। यह खट्टे पदार्थों को साफ करने में क्यों प्रभावी है, मतलब खट्टे पदार्थों को प्रभावित क्यों करता है, यह आपको आंसर देना है। दो नंबर में आपका भैया पूछ सकता है यह प्रश्न भी, तो देख लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पर जो नींबू और इमली है उसका आंसर देना है। तो क्योंकि नींबू और इमली के रस में अम्ल होता है, भैया आपने देखा होगा अम्ल होगा इसलिए, क्योंकि खट्टा पदार्थ रहता है नींबू भी और जो आपकी इमली भी, दोनों ही क्या रहते हैं, खट्टे पदार्थ रहते हैं। तो आपको आंसर लिखना है क्योंकि नींबू और इमली के रस में अम्ल होता है, ये अम्ल क्या करते हैं, ये अम्ल तांबे से संचारित भाग को अलग कर देता, मतलब जो संचारित भाग मतलब जो खराब खराब भाग है उसे अलग कर देता। मतलब जो आपको नींबू और आपने देखा होगा नींबू और इमली को आप मिलाओगे किसी में भी तो वहाँ जो खराब चीज़ है तांबे की चीज़ है उसको संचालित मतलब अलग कर देगा, मतलब नष्ट कर देगा, उसको टुकड़े में बांट देगा, जो आपका यहाँ पर जल चुका है उसे टुकड़े मतलब बांट देगा। तो क्योंकि नींबू या इमली के रस में अम्ल होता है, ये अम्ल तांबे से संचालित भाग को अलग कर देता है, जिससे बर्तन पुनः नया हो जाता है, मतलब चमकने लगता है। इसे ही आप कह सकते हैं कि जो नींबू और इमली है खट्टे पदार्थों से प्रभावित क्यों है। तो ये अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। साथ ही साथ आप चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। मिलते हैं इसके अगले वीडियो में, जब तक के लिए अच्छे से इसे प्रिंटेड आपके नोट्स में लिख लीजिएगा। और यदि किसी भी सब्जेक्ट में आपको आज सब्जेक्ट में दिक्कत हो तो उसके आप कमेंट कीजिए, उसका आंसर हम आपको इसी चैनल पर प्रोवाइड करा देंगे।